जी हाँ दोस्तों, शहनाज कौर गिल ने सुपरस्टार सलमान संग अपने रिश्ते की सच्चाई पूरी तरह से खोलकर रख डाली है। जी हाँ, दरअसल शहनाज का latest इंटरव्यू आया है जिसमें उन्होंने बेबाकी से सारी बातें कह डाली हैं। जी हाँ, bigg boss 13 की क्वीन ने अपना अलग से अंदाज में अपनी खास पहचान बनाई। शहनाज ने अपनी ही कमजोरी को अपनी ताकत बनाई। आज हर एक के दिल में सिर्फ और सिर्फ पंजाब की कैटरीना कैफ यानी कि शहनाज कौर गिल बसती हैं। शहनाज के लाखों करोड़ों फैंस हैं, ना सिर्फ इंडिया में बल्कि विदेशों में भी, जो उनका एक झलक देखने को हमेशा जो है तरसते रहते हैं, इंतजार करते रहते हैं, पलके बिछाए बैठे रहते हैं। अब हाल ही में कल देख लीजिए, शहनाज ने रेड कलर की ड्रेस में एक वीडियो शेयर की अपने Siddharth Shukla के लिए, जिसने रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया पूरे सोशल मीडिया का। जी हाँ, एक घंटे के अंदर 1 मिलियन क्रॉस व्यू, बहुत बड़ी बात है दोस्तों अपने आप में। और 24 आवर्स की बात करें तो 3 मिलियन होने वाले हैं, 1 मिलियन के करीब तो लाइक्स हैं इस वीडियो के ऊपर। और कमेंट्स की तो पूछे ही नहीं, जितने भी कमेंट्स हैं सब में शहनाज को अटेंशन दिए गए हैं, जो कि शहनाज को बहुत पसंद है। शहनाज जिस तरह से अपने फैंस को गिफ्ट पे गिफ्ट दिए जा रहे हैं, सरप्राइज पे सरप्राइज दिए जा रहे हैं, उसी प्रकार से फैंस भी अटेंशन देने में कभी भी पीछे नहीं रहते हैं। बहुत इमोशनल भी हो रहे हैं शहनाज के इस पोस्ट को देखकर, वीडियो को देखकर, जो कि रेड कलर की स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं, जो कि शहनाज इसमें बेहद प्यारी लग रही हैं। बताया तो ये भी जा रहा है कि शहनाज जो ये रेड, रेड कलर की ड्रेस पहनी हुई है शहनाज ने, ये सिद्धार्थ ने शहनाज को गिफ्ट किया था और सिद्धार्थ की याद में शहनाज ने ये एक बार अपने सिर को याद करते हुए जो है ये ड्रेस पहन डाली है। आपको बता दें, ईद पार्टी में जब शहनाज गई, सलमान से मिली, पपियां झपियां की, किसियां की, वो रिस्पेक्ट था शहनाज का सलमान के प्रति, खैर, जिसकी वजह से हेटर्स जो है पीछे पड़ गए। यहाँ तक कि हेटर्स तो पड़े ही, सिद्धार्थ के फैंस भी पड़ गए शहनाज के पीछे और ट्रोल बुरी तरह से करना शुरू कर दिया। भूल गई सिद्धार्थ भाई को, भूल गई सिड को, भूल गई सिद्धार्थ के प्यार को। इस तरह से ना जाने कितने सारे टोंट मारे गए शहनाज को। और सिर्फ इतना ही नहीं दोस्तों, सिद्धार्थ के फैंस हेटर्स दोनों ने मिलकर तो शहनाज को जो है खरी खोटी सुनाई, साथ ही शहनाजियंस भी शुरू हो गए, जो कि शहनाज के खुद के फैंस हैं। सिड हार्ट्स पीछे पड़ गए शहनाज के। सोचिए शहनाज पर क्या बीतती है। वेल, आपको बता दें, जिस तरह से गौतम गुलाटी को शहनाज किस किया करती थी, हक किया करती थी, उनके बीच कुछ नहीं था, उसी प्रकार से, और वो तो सिद्धार्थ के सामने ही किया था, सिद्धार्थ को भी बुरा नहीं लगा था उन सब चीज़ों के लिए। बताया जा रहा था कि bigg boss 13 के दौरान वो सब स्क्रिप्टेड था टीआरपी बटोरने के लिए मेकर्स की तरफ से। लेकिन आपको बता दें, ये तो टीआरपी बटोरने के लिए नहीं था जो शहनाज ने सलमान के साथ किया। अब आपको बता दें, शहनाज ने जो है मुंह तोड़ जवाब दिया है अपने latest इंटरव्यू में शहनाज और सलमान, यानी कि अपने सलनाज की जोड़ी को लेकर पूरी सच्चाई शहनाज ने कह डाली है।
शहनाज कहती हैं अपने latest इंटरव्यू में, उन्हें जो फेम और प्यार मिला है वह उन्हें बेहद पसंद आ रहा है। यही एक चीज़ थी जिसके लिए मैं कब से तरस रही थी कि आखिरकार मैं कुछ बनूं, मैं कुछ ऐसा करूं कि लोग मुझे देखें, मुझे पसंद करें। इसके साथ ही आपको बता दें, शहनाज कौर गिल ने यह भी कहा कि यह फेम मिला है मुझे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये मेरे सिर चढ़ गया है। इसके साथ ही शहनाज ये भी कहती हुई नजर आती हैं कि सोचो, जो लोग कहते थे कि मुझे बोलना नहीं आता, मुझे बात नहीं करनी आती, इसका एक्सेंट कैसा है, लोग मुझ पर हंसते थे और देखो आज वही मेरी ताकत बन गई है। मुझे ऐसा लगता है कि किसी को किसी का मजाक मजाक जो है कभी नहीं उड़ाना चाहिए। आज मेरे वन लाइनर्स पर लोग वीडियो बनाते हैं जो मुझे बेहद पसंद आता है, दिल को सुकून देता है। लेकिन हाँ, ये सब मेरे सिर नहीं चढ़ा है, क्योंकि मुझे पता है कि आज मैं यहाँ हूँ, कल को कुछ भी हो सकता है। अब शहनाज का तो ये भी कहना है सलमान और उनके रिश्ते को लेकर कि मैं सलमान की बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, मैं बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट करती हूँ उनकी, और जब भी मैं मिलती हूँ तो मैं क्रेज़ी हो जाती हूँ। और आपको बता दें दोस्तों, जो शहनाज को ट्रोल कर रहे हैं कि शहनाज गले पड़ी, जानबूझ के चिपक रही थी सलमान को, सलमान बिल्कुल भी भाव नहीं दे रहे थे, तो आपको बता दें सलमान के सामने जो है बड़ी बड़ी एक्ट्रेस उनका हाथ पकड़ने के लिए तरस जाते हैं, और शहनाज ने हाथ भी पकड़ा और ये भी कहा हाथ पकड़ के चलो मुझे गाड़ी तक छोड़ के आओ, ऑर्डर दिया पूरी तरह से, और सलमान ने उस ऑर्डर को फॉलो भी किया, और वो भी हंसते हंसते। जो सलमान गुस्सा हो जाया करते हैं ना, मीडिया देखते हैं ना, पब्लिक देखते हैं और गुस्सा हो जाते हैं, वो सलमान हंसते मुस्कुराते हुए शहनाज को गाड़ी तक छोड़ के आए और शहनाज ने उनके गालों से जो है लिपस्टिक भी साफ की एक बच्चे की तरह। तो समझने वाली बात है सलमान और शहनाज का क्या रिश्ता है और किस तरह से रिस्पेक्ट करती हैं शहनाज जो है सलमान को। अब कुछ फैंस तो ये भी चाहते हैं कि शहनाज और सलमान की शादी हो जाए। अब आपको बता दें, शहनाज जो हैं ईद kabhi diwali में आ रही हैं और शूटिंग जो है बताया जा रहा है कि आज से शुरू भी हो गई है आयुष्मान शर्मा, aayush sharma के साथ, सॉरी, जो कि सलमान के जीजा हैं, और सलमान तो पूजा, पूजा हेगड़े के साथ नज़र आएंगे इस फिल्म के अंदर। आपको बता दें शहनाज जो है पहली फिल्म जो है डेब्यू करने जा रही हैं बॉलीवुड के अंदर और फैंस काफ़ी एक्साइटेड हैं। जिस प्रकार से शहनाज की एक्टिंग जो है हौसला रख में देखी गई थी, अब उससे भी उम्दा एक्टिंग जो है इस ईद kabhi diwali फिल्म में शहनाज की देखने को मिलेंगी। और बताया जा रहा है कि कुछ कॉमेडी से रिलेटेड शहनाज का जो एक्टिंग है वो होने वाला है इस फिल्म के अंदर। वेल, आपको बता दें मुंबई के अंदर आज जो है दो सेट तैयार किए गए और बताया जा रहा है कि सेट जो है मेट्रो स्टेशन का रखा गया है और वहीं जो है शहनाज शूटिंग आज से शुरू कर दी है, बताया ऐसा जा रहा है। बहुत जल्द जो है पिक्चर्स और वीडियोस भी आ ही जाएंगी, तो मैं आपसे ज़रूर शेयर करूंगी। और latest अपडेट पाने के लिए इसी तरह की चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा नीचे रेड बटन पे क्लिक करके, और शहनाज को ढेर सारा अटेंशन और अपना प्यार आशीर्वाद कमेंट सेक्शन में कमेंट के जरिए दे सकते हैं, ताकि शहनाज यूं ही बॉलीवुड में जो है राज करती रहे और बड़ी-बड़ी फिल्में, हिट फिल्में बनाती रहे, वो भी सुपरस्टार salman khan के संग, शाहरुख खान के संग, अक्षय कुमार के संग। ज़रूर प्रे कीजिए, दुआएं दीजिए शहनाज को, और इतना दुआएं दीजिए, इतना दुआएं दीजिए कि वो सिद्धार्थ के सारे सपनों को पूरा कर डाले। वेल, क्या कहना चाहेंगे आप? जो भी आपकी खुशी है ज़रूर कमेंट के ज़रिए शेयर कीजिएगा। Thank you for supporting us.